हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं I M R E जो हमारा सब्जेक्ट है Polytechnic के इलेक्ट्रिकल ब्रांच में 6th semester में, उसके हम लोग objective questions करने जा रहे हैं। जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि जो इस बार के हमारे एग्जाम्स होने हैं वो सारे के सारे कैसे होने हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के और ऑनलाइन होने हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो उसी के आधार पर, बेस पर आपको ये प्रिपरेशन करवाई जा रही है, ठीक है ना दोस्तों। दोस्तों अभी तक कुछ मतलब लाइट ना होने की वजह से, इन सब की वजह से दो तीन दिन क्लासेस नहीं आई है, लेकिन अब आपकी प्रॉपर क्लासेस रहेंगी। U double E T, E D D second, I M R E, ये सारी की सारी प्रॉपर आपकी क्लासेस अच्छे से रहेंगी, ठीक है ना दोस्तों। So thank you for your supports. अब हम लोग चलते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसके ये जो हमारी सीरीज़ चल रही है 500 क्वेश्चन की सीरीज़ है, ठीक है ना दोस्तों। यानी कि आपको यहाँ पर 500 ऑब्जेक्टिव करवाए जाएंगे और लगभग मैंने, मैंने 250 क्वेश्चंस करवा दिए हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाइए, चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ जाके देख लीजिए, ठीक है ना दोस्तों। अब यहाँ पर हम लोग जो बात करेंगे, यहाँ पर केवल objective questions की बात करेंगे। इनके जो थ्योरी लेक्चर्स हैं दोस्तों वो ऑलरेडी से हमारे वीडियोस मतलब चैनल पर प्ले बनी हुई है, वहाँ पर सारे के सारे वीडियोज़ अपलोड हैं। अगर अभी तक आपने थ्योरी लेक्चर्स भी नहीं देखे तो वहाँ पर जाइए और अपने कॉन्सेप्ट को और ज़्यादा मजबूत कीजिए, ताकि ये सारे जो क्वेश्चन है आपको ईजिली से आएंगे। और जो भी है यहाँ पर आपको दिया जा रहा है क्वेश्चन है जो भी, वो सारा आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, ना तो सिलेबस से बाहर है, ना ही ऐसा भी नहीं है कि ना तो सिलेबस के बाहर है, ना ही कुछ सिलेबस का छूट रहा है, ठीक है ना दोस्तों। तो पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा ये पहला क्वेश्चन है कि क्षण से क्षण परीक्षण का दूसरा नाम क्या है, ठीक है ना दोस्तों। ये हमारे जो सारे के सारे क्वेश्चन हैं, ये जो हमारी मशीन्स होती हैं उनकी जो टेस्टिंग होती है उनसे रिलेटेड है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया कि जो हमारा क्षण से क्षण परीक्षण है इसका दूसरा नाम क्या है, ठीक है ना दोस्तों। तो इसका जो पहला ऑप्शन है इसमें कि बियरिंग परीक्षण, दूसरा है कार्य दक्षता परीक्षण, तीसरा है वोल्टता गिरावट परीक्षण, या फिर ये सभी, ठीक है ना दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो हमारा क्षण से क्षण परीक्षण है उसका दूसरा नाम है वोल्टता परीक्षण। क्या है? वोल्टता परीक्षण, यानी कि वोल्टेज ड्रॉप टेस्ट। अगला क्वेश्चन है हमारा दूसरा कि बेयरिंग परीक्षण में तापमान अधिक नहीं होना चाहिए, यानी कि जो हम लोग मशीनों में बेयरिंग टेस्ट करते हैं उनमें उसका जो उसका तापमान है वो कितना अधिक नहीं होना चाहिए। तो पहला ऑप्शन है 10 डिग्री सेंटीग्रेड, दूसरा 50 डिग्री सेंटीग्रेड, तीसरा 80 डिग्री सेंटीग्रेड और चौथा है 150 डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो हमारा बेयरिंग परीक्षण होता है उसमें तापमान है वो अधिकतम 80 सेंटीग्रेड यानी कि 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक हो जाना चाहिए, यानी इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, अगर कहीं पर 75 आ गया तो भी आप मतलब अगर एग्जैक्ट 80 आ रहा है, 80 नहीं दे रहा है किसी ऑप्शन में, मतलब किसी क्वेश्चन के ऑप्शन में, और 75 दे रहा है तो वहाँ पर आप 75 भी आप टिक कर देना, ठीक है ना दोस्तों। यानी कि ये, मतलब 1-2% डाटा अगर ऊपर नीचे हो रहा है तो आप उसे परेशान मत होइएगा, वही सही होता है। और अगर एग्जैक्ट दिया है तो बहुत ही अच्छी बात है। तो इसका तो ऑप्शन नंबर हमारा दूसरा ही होगा, ये तो दोस्तों आपको पता ही चल गया होगा। अब हम लोग तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? तीसरा हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि जो हमारी दिष्टकारी मोटरों के नियमित परीक्षण में, यानी कि जो हमारा रूटीन टेस्ट होता है उसमें टेस्ट किया जाता है, ठीक है ना। तो पहला ऑप्शन है शंट व आर्मेचर कुंड, कुंडलन परीक्षण, दूसरा है अंतःध्रुव, इसे हम लोग इंटरपोल टेस्ट बोलते हैं, ठीक है ना। तीसरा ऑप्शन है कार्य दक्षता परीक्षण, परफॉर्मेंस टेस्ट, चौथा है ये सभी। तो पहले तो इसमें आप समझ लीजिए ये शंट व आर्मेचर कुंडलन परीक्षण या फिर इंटरपोल टेस्ट या फिर कार्य दक्षता परीक्षण।
ये सारे के सारे हमारे जो टेस्ट हैं ये रूटीन टेस्ट के अंतर्गत किए जाते हैं, तो इस वजह से इसका जो ऑप्शन नंबर है ये ऑप्शन नंबर हमारा चौथा सही है, ठीक है ना। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि ध्रुवता प्रतिलोम परीक्षण यानी कि रिवर्सल ऑफ पोलैरिटी टेस्ट, यहाँ पर टेस्ट नहीं टेस्ट होगा दोस्तों, इसको आप सही कर लीजिएगा, यानी कि रिवर्सल ऑफ पोलैरिटी टेस्ट है, ये क्या है एक्चुअली में, इसे इसकी या फिर इसके दूसरे नाम और कौन कौन से हैं। तो पहला हमारा इसमें ऑप्शन दिया है दिक् परिवर्तक जिस परीक्षण, जिसे हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं कम्यूटेटर टेस्ट, क्या बोलते हैं, कम्यूटेटर टेस्ट। दूसरा है अंतर्ध्रुव पर परीक्षण यानी कि इंटरपोल, इंटरपोल पर टेस्ट, या फिर ए या बी दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं, यानी कि रिवर्सल पोलैरिटी टेस्ट मैं आपको बताना है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो रिवर्सल पोलैरिटी टेस्ट होता है ये दिक् परिवर्तक परीक्षण या अंतर्ध्रुव परीक्षण, इनके ही नाम है, यानी कि ए सी नंबर इसका ऑप्शन सही है, यानी कि ए और बी दोनों, ठीक है ना दोस्तों। अब हम लोग पाँचवें नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि जो हमारा लोड कैरेक्टरिस्टिक्स खींचा जाता है, आपने बाहर चित्र या हमने मशीन में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा होगा, जो लोड कैरेक्टरिस्टिक्स जो होता है वो जो खींचा जाता है वो पूछ रहा किसके किसके बीच खींचा जाता है, ठीक है ना दोस्तों। दोस्तों आपको ये बताना है इसमें, तो पहला ऑप्शन है शॉर्ट सर्किट धारा तथा वोल्टता के मध्य, फिर है शॉर्ट सर्किट धारा तथा ओपन वोल्टता के मध्य, या फिर भार धारा तथा टर्मिनल वोल्टेज के मध्य, ठीक है ना दोस्तों। दोस्तों इसमें आपको ये बताना है दोस्तों, ये ऐसे क्वेश्चन बहुत ही आने के चांसेस हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना दोस्तों। मैं आपको बताऊँ तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा तीसरा सही है, यानी कि भार धारा यानी कि लोड करंट तथा टर्मिनल वोल्टेज के मध्य हम लोग क्या करते हैं, ये खींचते हैं, कौन सा, लोड कैरेक्टरिस्टिक्स कर्व, ठीक है ना दोस्तों। अब हम लोग छठवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि जो हमारा स्टेटर होता है, स्टेटर के वाइंडिंग का जो होता है वो उसका सॉरी स्टेटर स्टेटर के जो वाइंडिंग का जो इंसुलेशन होता है उसका मान कितना होता है दोस्तों, इसमें आपको ये बताना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आ, मैंने है देखो कुछ चीज़ें होती है कि वो मैक्सिमम ली जाती हैं, अगर थोड़ा बहुत डाटा वेरिएट करता है तो प्लीज़ आप उसको भी मेंटेन करिएगा। तो दोस्तों जो हमारे स्टेटर वाइंडिंग होती है उसका जो इंसुलेशन होता है, इंसुलेशन का जो रेजिस्टेंस होता है वो कितना होता है। तो पहला ऑप्शन है इसमें एक मेगा ओम, दूसरा है पॉइंट फाइव मेगा ओम, दूसरा है टू मेगा ओम और तीसरा है थ्री मेगा ओम। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जो स्टेटर होता है, यहाँ पर देखो मैं रोटर की बात नहीं कह रहा, स्टेटर पे जो वाइंडिंग होती है उस उसका जो इंसुलेशन होता है, इंसुलेशन का जो रेजिस्टेंस होता है वो होता है हमारा थ्री मेगा ओम। कितना होता है, थ्री मेगा ओम, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा इसमें चौथा सही है, ठीक है ना दोस्तों। अगले सातवें नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि जो रोटर वाइंडिंग होती है उसके जो उसमें जो वाइंडिंग होती है उसके इंसुलेशन का रेजिस्टेंस कितना होता है दोस्तों, ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है इसमें एक मेगा ओम, दूसरा जीरो पॉइंट फाइव मेगा ओम, तीसरा है टू मेगा ओम और चौथा है इसमें थ्री मेगा ओम, ठीक है ना दोस्तों। तो जो हमारा रोटर वाइंडिंग होती है उसके इंसुलेशन का मान कितना होता है, वो होता है दो मेगा ओम। कितना होता है, दो मेगा ओम, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा इसमें कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर हमारा इसमें तीसरा सही है, ठीक है ना। हम लोग आठवें नंबर क्वेश्चन की तरफ दोस्तों चलते हैं कि रोटर तथा पोल्स के बीच वायु अंतराल में परिवर्तन हो सकता है। देखिए दोस्तों क्या होता है कि जो हमारी मशीन होती है, फिर डिश मशीन होती है, जैसे ये हमारा क्या स्टेटर है और ये क्या है, रोटर है। तो ये जो हमारे पोल्स लगे होते हैं, ये पोल्स ऐसे लगे होते हैं, तो ये हमारा जो रोटर है और ये जो हमारे पोल्स हैं, इनके बीच जो एयर गैप होता है, इसे हम लोग बोलते हैं हिंदी में वायु अंतराल। वो कितना मतलब कितने के बीच परिवर्तन हो सकता है, यानी कि उससे ज़्यादा परिवर्तन अगर हुआ तो कहीं ना कहीं मशीन में प्रॉब्लम हो जाएगी, या फिर वो उतना मतलब एक स्टैंडर्ड होता है कि इससे ज़्यादा परिवर्तन नहीं होना चाहिए। ठीक है ना दोस्तों? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो रोटर और पोल्स के बीच जो एयर गैप होता है या फिर एयर गैप में जो परिवर्तन होता है वो कितना हो सकता है, बस zero point two five M M तक होना चाहिए, यानी कि इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसमें से ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर हमारा तीसरा सही है। इसके बाद हम लोग नौवें नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नौवां नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है कि 500 mm व्यास के कपलिंग के लिए स्वीकार्य टॉलरेंस है। अब ये देखिए क्या होता है कि दोस्तों जब हम लोग दो मतलब जैसे मशीनों को मतलब जोड़ते हैं, वहाँ पर जो शाफ्ट होती हैं वहाँ पर कपलिंग होती ही नहीं होती है। आपने कपलिंग देखी भी होगी, ठीक है ना दोस्तों। जैसे क्या होता है कि ये शाफ्ट है हमारी और ये शाफ्ट है, इन दोनों को जोड़ना है तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, कपलिंग करते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो ये होता है। अब इसमें क्या होता है कि एक अगर थोड़ी सी डिस अलाइनमेंट है या थोड़ा सा होता है कितना टॉलरेंस कर सकती है, या फिर अगर थोड़ा क्योंकि डिस ये भी एक स्पीड से घूमेगी ये भी, और थोड़ा सा भी कहीं ना कहीं डिस अलाइनमेंट है तो फिर ये क्या हो जाएगी, सब टूट जाएगी। तो इसमें यह बताया गया है कि जो हमारी 500 mm व्यास के कपलिंग के लिए स्वीकार टॉलरेंस कितनी होती है, ठीक है ना दोस्तों। तो जो हमारे 500 व्यास के लिए जो स्वीकार टॉलरेंस होती है, पहला ऑप्शन इसमें पॉइंट जीरो वन एम एम, दूसरा ऑप्शन है पॉइंट जीरो टू एम एम, तीसरा है पॉइंट जीरो थ्री या फिर पॉइंट जीरो फाइव एम एम। इसमें चौथा नंबर ऑप्शन सही है zero point zero five M M, ठीक है ना। अब देखिए इसमें सिंपल सा ये है कि जैसे अगर हमारी ये पर तीन सौ एम एम, अगर तीन सौ एम एम होती तो तीन सौ एम एम में सिंपल सा उसका ऑप्शन क्या होता है, सी नंबर सही होता, यानी कि ये जो है इसमें से पॉइंट जीरो इतने करके इतनी एम एम जो होती वो हमारी स्वीकार टॉलरेंस होती है, ठीक है ना। ये थोड़ा सा समझ में आया होगा, पाँच सौ और पाँच सौ एम एम व्यास, तो इसे आप रिलेट भी कुछ कर पाए होंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर तो हमारा चौथा सही है। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दसवां नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, दसवां नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि जो शाफ्ट का अलाइनमेंट होता है, जिसे इंग्लिश में हिंदी में बोलते हैं संरेखन, पैमाने से किया जाता है, यानी कि जो शाफ्ट का जो अलाइनमेंट है वो किस पैमाने के माध्यम से किया जाता है, आपको ये बताना है, ठीक है ना। तो पहला ऑप्शन है फिलर गेज, दूसरा है स्प्लिट लेवल, तीसरा है स्टील पट, या फिर ऑप्शन नंबर चौथा ये सभी, ठीक है ना दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूं जो हमारे शाफ्ट होती है उसका जो अलाइनमेंट है, उसका जो मतलब जिसके द्वारा हम लोग पता करते हैं कि वो सही है कि सीध एक सीध में है कि नहीं, उसके लिए जो पैमाना होता है उस पैमाने का नाम होता है, यानी कि ये सभी होते हैं फिलर गेज, स्प्लिट लेवल और स्टील पट, ये इन, इन तीनों का ही प्रयोग किया जाता है क्या करने में, शाफ्ट का अलाइनमेंट यानी कि संरेखन देखने में। तो इसका ऑप्शन नंबर हमारा चौथा सही है, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन नंबर इसका चौथा सही है। इस तरीके से हम लोगों ने ये दस क्वेश्चन कर लिए दोस्तों। ये 500 objective questions की सीरीज है दोस्तों। अगर अभी तक हम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ जाइए सब्सक्राइब जरूर करिएगा और ये अपने फ्रेंड्स वगैरह को भी शेयर कीजिएगा, उनके लिए भी बहुत हेल्पफुल है दोस्तों। अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, नाम है Polytechnic Learning77। क्या है? Polytechnic Learning77। वहाँ आप जाकर जा, ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर इंपॉर्टेंट नोट्स तो सारी सारी नोट्स, हैंड रिटन नोट्स, ये पीडीएफ वगैरह आपको मिलती रहेंगी, ठीक है ना दोस्तों। और दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट्स करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।